सब्सक्राइब टू मैं चैनल अरिन्दम रॉज चौधरी फॉर मोर अपडेट्स ऑन जे-ई, बिट्साइट, कॉलेज अपडेट्स एंड कॉलेज काउंसिलिंग अब बहुत से लोग पूछेंगे, मैं आपको चार बजे उपने क्यों बोलों, सारी-चार बजे तक चालू करने क्यों बोलों, आपने इसको शाम में नहीं कर सकते का, सुबह में नहीं कर सकते का, देखो, केमिस्ट्री पढ़ लेगा, सबसे सही टाइम होता है, सुबह का समझो, तो आज बिसीकली में ये 5-minute की वीडियो बना रहा हूं, जिसमें हम सिर्फ और सिर्फ और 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 बात करेंगे, and how to perfect organic chemistry for your J-E-Main 2020, as well as Bitsat, ठीक है, तो J-E-Main 2020 और Bitsat is far far more relatable than J-E-Advanced and Bitsat, ठीक है, उसको अमल किया, 15 दिनों के लिए आपकी organic chemistry एक टॉपनों अच्की हो जाएगी, ठीक है, एक बहुत लादा सिंपल एक process हम अपनाने वाले है, और देखते हैं कि अगर आप इसको प्रना दिन में कर पाते हो, तो आपको 99.99% chances है, इतनी surety हम आपको दे रहा हूं कि आप पक्का excel करोंगे organic chemistry में ठीक है, बहुत है लोगों जिनको भी organic chemistry में निक्कत होती है, पहले एक बार, अपना sleep cycles उधाने से क्या होगा मैं आपको बता रहा हूं, चार बज़े उठो, साड़े-चार बज़े से इंदम fresh हो चोकिर, एकदम तयार हो जाओ, साड़े-चार बज़े सम एक rigorous experience 15 दिनों के लिए चालू करने मुला है, साड़े-चार बज़े उठो, आपको जितने नेम reaction यादे chemistry के जिस भी chapter के लिख दो, आदा घंडा है आपके पास, इससे क्या होगा आपको जो thought process प्रोसेज है प्रेशर सिचुएशन में, सब उठाके एक बार पलट-पलट के देखो की कौन जे कौन से नेम reaction आपके छूड गए, ठीक है नेम reaction एक बार लिख के उसका mechanism मनाने के लिए उतनी जगा छोड़ दो, ठीक है, इतनी बड़ ये copy खरीद लो, ठीक है, इतनी मोटी होनी चाहिए, उसको आप use कर सकते उस सब्सक्राइब लिख लो, ठीक है, सारे नेम reaction आपका एक दिन का गाम, अगले दिन वापस रिपीट करो, अब आप उमीद करता हो, अगर आप पहले दिन में 12 नेम reaction लिख पाए हो, अगले दिन आप 15 नेम reaction लिख पाओगे, फिर 18, फिर 20, ऐसे करगार कि आपकी efficiency बहुत इस चीज को परना दिनों तक फॉलू करो, एक बाप वापस रिपीट कर लो, चाल बजे उपना है, सारे जार बजे तक एकदम fresh होना है, एकदम fresh mind के साथ करना ही, एकदम, ठीक है, सारे जार बजे से पाँच बजे तक जितनी नेम reaction याद आरी है, सब लिख दो, पाँच छे बजे तक N से आटिक हो लो, जितना दा रिकॉल कर सकते हो, मेकानेजम के साथ लिख लो, और 6 बजे से 6 बजे तक अराम से वापस एकदम एक रिकैप्सुलेशन मार ही लो, ठीक है, इस चीज को परना दिनों तक फॉलो करो, आपको बहुत ज्यादा फाइदा होने वाला है, बहुत ज्याए लोग पूछेंगे मैं आपको 4 बजे उपने की वे लो, चारे-चार बजे तक चालू करने की वर लो, आप इसको शाम में नहीं कर सकते, सुब़े में नहीं कर सकते, गरास में नहीं कर सकते, देखो, chemistry पढ़नेगा सबसे सही time होता है, सुबध का time, ठीक है, म से यह कह रहा हूं कि आप 4 बज़े चालो करो एक्सपक्टिक चार बज़े किसे कर में कोई नहीं उठता है सारे चार बज़े से लग जाओ इसमें सारे च्छे बज़े तक महनत करो चार सारे च्छे बज़े का ताइम अगर आप एक्तम यूटिलाइस कर पा रहे हो ना अब बहुत सारे लोग में यह भी बहुत सारे लोग में आपके हमारे ncrt के अलावा भी कुछ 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 नहीं रेक्शन साथे जैसे के डिल साल्डा रियक्शन कोई दिकत नहीं है 15 दिनों के लिए ncrt पे एक्तम अच्छी से होल्ड बना लो अगले 5 दिन ठीक है मैं आपको सारे नहीं रियक्शन तो आपके chemistry ncrt में नहीं है मैं आपको सब की लिए से लिखके दूँगा आप उसको आराम सी किसी भी पो क्या फिर इंटर्नेट से पढ़ सकते हो mechanism के सांथ है कि आप सारे questions बना सकते हो जैमेंस और bedside में एक खूब बात है ठीक है जैमेंस और bedside में आ आपको हमेशा ऐसे questions से आते हैं so therefore I want you to be full focused for these 15 days and employ this technique तापके आपको बहुत ज्यादा फाइदा हो and I am telling you सुवे के ताइम पे करो चार्च साढ़े शे ताकि आपको एकदम ही stable environment मिले ताकि आप अच्छे सी focus कर सोगो और आपके दिमाग में सारी चीज़े बैग जाए ठीक है I think organic chemistry is one of the most you know important and difficult aspects of chemistry and अगर आपने इस 15 दिनों को quarantine के 15 दिनों को अच्छे से उडिलाइस कर ले organic chemistry के लि कि आप complaint नहीं करोगे बिटसाड और जरीमेंस में आप फोर्ड लोगे ठीक है तो समय आगे आप सब सर्दा रेने का अलविटा